नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News और मैं हूं आपके साथ दिव्यांशी गौड़। पेश है इस वक्त राजस्थान की बड़ी खबरें। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की 10वीं एवं 12वीं की बची परीक्षाएं रद्द करने और आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर परीक्षाफल जारी करने के अनुरोध पर विचार करने को बोर्ड से कहा है। न्यायाधीश ए एम खानविलकर की अध्यक्षता वाली तीन सदस्यीय खंडपीठ ने बुधवार को सीबीएसई से कहा कि इस बारे में विचार करें और मंगलवार तक उसे अवगत कराएं। न्यायालय ने कहा कि कोई भी बोर्ड विद्यार्थियों को आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर अंक देने के बारे में सोचे और अब इस मामले की सुनवाई 23 जून को होगी। राजस्थान सरकार ने श्रीगंगानगर समेत प्रदेश के छोटे शहरों को हवाई सेवा से जोड़ने के लिए प्रयास तेज कर दिए हैं। इसके तहत राज्य सरकार की ओर से गठित एक टीम ने गत दिवस को श्रीगंगानगर समेत पांचों हवाई पट्टियों का निरीक्षण किया और अभी इन हवाई पट्टियों पर वीआईपी मूवमेंट ही होता है, लेकिन अब इन पट्टियों पर नाइट विजन भी तैयार है, जिससे रात में भी फ्लाइट की लैंडिंग और टेक ऑफ हो सकती है। सरकार ने गत जनवरी महीने में पांच शहरों श्रीगंगानगर, नागौर, भीलवाड़ा के हमीरगढ़, सिरोही के आबू रोड और सवाई माधोपुर के रणथंभौर में हवाई सेवा शुरू करने की कोशिशें शुरू कर दी थी और इसके तहत टीम का गठन किया गया था। इसमें दिल्ली और राज्य सरकार के सदस्य शामिल हैं। इस टीम ने मंगलवार को चार्टर प्लेन से पहुंचकर इन हवाई पट्टियों का जायजा लिया। श्रीगंगानगर में भी यह टीम हवाई मार्ग से आई। भारत और चीन के बीच चल रही तनातनी के बीच राजस्थान भाजपा चीनी उत्पादों का इस्तेमाल नहीं करेगी। इसके लिए पार्टी प्लेटफॉर्म पर कार्यकर्ताओं से अपील की जाएगी। भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सतीश पूनिया ने बुधवार को पार्टी कार्यालय पर यह बात कही। पूनिया ने प्रेस वार्ता में कहा कि पार्टी कार्यकर्ताओं से आह्वान किया जाएगा कि स्थानीय उत्पादों को विदेशी उत्पादों पर वरीयता दी जाए। जी हां दोस्तों, खबरों का सिलसिला जारी है। यह वीडियो लाइक और शेयर जरूर करें। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की आज 18 जून से शुरू होने वाली बाकी रही परीक्षाओं को देखते हुए बोर्ड ने कंट्रोल रूम गठित करने के साथ ही सभी जरूरी व्यवस्थाओं को लेकर दिशा निर्देश जारी कर दी हैं। परीक्षा में नकल की रोकथाम के लिए विशेष उड़न दस्तों का गठन किया गया है। बोर्ड से मिली जानकारी के मुताबिक परीक्षाओं के दौरान कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए जरूरी उपाय किए गए हैं। परीक्षाओं के लिए 521 नए परीक्षा उपकेंद्र बनाए हैं। इनमें सीनियर सेकेंडरी परीक्षार्थियों के लिए 35 परीक्षा उपकेंद्र भी हैं। कांग्रेस पर्यवेक्षक और राष्ट्रीय मुख्य प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला ने गलवान घाटी में सैनिकों की शहादत के मुद्दे पर मोदी सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि लापरवाह सरकार चुनावी लड़ाइयों, विपक्ष की सरकार गिरने के षड्यंत्रों से व्यस्त रही और सीमा की सच्चाई देश में छिपाई गई। दुख से कहना पड़ता है कि केंद्रीय भाजपा सरकार की प्राथमिकता देश नहीं, अपने दल की सत्ता है। जयपुर में मीडिया से बातचीत में रणदीप सुरजेवाला ने कहा कि चीनी सेना के हमले में देश के उच्च सेना अधिकारी समेत 20 जवानों की शहादत पर पूरे देश में रोष है।
बुधवार को जयपुर में तीन फ्लाइट से करीब 545 प्रवासी राजस्थानी जयपुर पहुंचे। अतिरिक्त मुख्य सचिव डॉक्टर सुबोध अग्रवाल ने बताया कि बुधवार को दोपहर में कजाकिस्तान से आई फ्लाइट में 221 प्रवासी राजस्थानी जयपुर पहुंचे और वहीं कुवैत से साय छह बजे और रात नौ बजे आई दो फ्लाइटों में लगभग एक सौ बासठ प्रवासी जयपुर आ रहे हैं। उन्होंने बताया कि राज्य सरकार द्वारा एयरपोर्ट पर आवश्यक सभी व्यवस्थाओं को चाक चौबंद कर रखा है और 18 जून को चार फ्लाइट से प्रवासी राजस्थानी जयपुर पहुंचेंगे। जोधपुर शहर के सुरपुरा बांध में इन दिनों राज्य आपदा प्रतिसाद बल राजस्थान जोधपुर की टीम अभ्यास में जुटी है। 9 जून से अभ्यास शुरू किया गया, जो 23 जून तक जारी रहेगा। करीब 100 जवान सुरपुरा बांध में अभ्यास कर रहे थे, जिन्हें गहरे पानी में फंसे व्यक्ति को बचाने, नाव का संचालन करने, ड्रिप ड्राइविंग आदि का अभ्यास करवाया जा रहा है। एसडीआरएफ जोधपुर के कंपनी कमांडर गुलाबा राम ने यह जानकारी दी। लेक सिटी में फिल्म सिटी की स्थापना के बीच अब सिर्फ राजस्थान सरकार की अनुमति की औपचारिकता ही शेष रह गई है। फिल्म संघर्ष समिति के अध्यक्ष मुकेश माधवानी के अनुसार उदयपुर में अब तक जमीन और पैसे को लेकर संशय था, जो कि अब दूर हो गया, क्योंकि प्रशासन की ओर से जमीन गोगुंदा क्षेत्र में देख ली गई है। मुंबई में फिल्म उद्योग से जुड़े कई लोग फिल्म सिटी निर्माण में पैसे लगाने के लिए तैयार हैं। राजस्थान में राज्यसभा चुनाव में कांग्रेस और बीजेपी एक दूसरे पर विधायकों की बाड़ेबंदी करने का आरोप लगा रही है, लेकिन इस बीच कुछ लोग ऐसे भी हैं जो दोनों पार्टियों पर कोविड 19 की गाइडलाइन के उल्लंघन का आरोप लगाते हुए अपने लिए भी इसी तरह की छूट की मांग कर रहे हैं। प्रदेश के टेंट व्यवसायियों का कहना है कि एक तरफ तो राज्य और केंद्र सरकार ने शादी समारोह में 50 से अधिक व्यक्तियों के शरीक होने पर रोक लगा रखी है और वहीं दूसरी तरफ प्रदेश में कांग्रेस और बीजेपी अपने अपने विधायकों को एक ही जगह बाड़ेबंदी कर रही है। ऐसे में हमारी केंद्र और राज्य सरकार से मांग है कि शादी समारोह में 50 व्यक्तियों की लिमिट को खत्म किया जाए। राजस्थान के भरतपुर में एक अनूठी शव यात्रा निकली। इस शव यात्रा में न केवल भरतपुर के स्थानीय निवासियों ने शिरकत की, बल्कि इलाके के तमाम राजनेता, पुलिसकर्मी और प्रशासनिक अधिकारियों ने हिस्सा लिया। दरअसल यह शव यात्रा इलाके के किसी वीवीआईपी शख्स की नहीं, बल्कि देश के राष्ट्रीय पक्षी मोर की थी। पक्षियों से बेहद लगाव रखने वाले स्थानीय पार्षद रामेश्वर सैनी ने न केवल इस मोर की शव यात्रा निकाली, बल्कि पूरे विधि विधान से उसका अंतिम संस्कार भी किया। यह पूरा मामला भरतपुर के अछनेरा रोड स्थित पक्का बाग का है, जहां एक मोर की करंट लगने से मृत्यु हो गई। राजस्थान हाईकोर्ट ने नवगठित नगर निगम जयपुर ग्रेटर के जोन ऑफिस खोलने के लिए सामुदायिक केंद्र अधिग्रहित करने पर राज्य सरकार, आयुक्त, नगर निगम, कलेक्टर और जेडीसी से जवाब मांगा है। जस्टिस गोवर्धन बाटधार और जस्टिस नरेंद्र सिंह की बेंच ने यह अंतरिम निर्देश जाकिर हुसैन भाटी की जनहित याचिका पर दिए। मामले में अगली सुनवाई 8 जुलाई को होगी।
कोटा में सूर्य की तेज किरणों के कारण हाड़ौती अंचल एक बार फिर भट्टी की तरह तप उठा। पूरा अंचल पिछले दो तीन दिन से लू और तेज गर्मी की चपेट में है। सुबह से शाम तक समूचा जनजीवन प्रभावित हो रहा है। देर शाम तक तन झुलसाने वाली लू की वजह से हर कोई परेशान है। कोटा में बुधवार को सूर्योदय के साथ तेज गर्मी का दौर शुरू हो गया। सुबह 11 बजे पारा लगभग 40 डिग्री पर पहुंच गया। दोपहर में सूरज की तेज किरणें अंगारे बरसाती रही। केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार 2022 तक किसानों की आय दोगुनी करने के लक्ष्य को एफपीओ के माध्यम से हासिल करने के प्लान के साथ आगे बढ़ रही है। मोदी सरकार किसान और कृषि को आगे बढ़ाने के लिए अगले पांच साल में 5000 करोड़ रुपए खर्च करने जा रही है। इसके तहत किसानों को आर्थिक सहायता देकर उन्हें समृद्ध बनाने का प्लान बनाया गया है। लॉकडाउन में कोरोना हॉटस्पॉट बने जयपुर के रामगंज में अब स्थितियां सामान्य होने लगी है। स्थिति सुधरने पर अब पुलिस प्रशासन के साथ साथ डॉक्टर्स की टीम ने भी राहत की सांस ली है। कोरोना संकट के कारण रामगंज में तैनात मेडिकल टीम का रामगंज थाना पुलिस ने सम्मान किया। रामगंज थाने में हुए कार्यक्रम में एसीपी राजेंद्र नैन और थाना प्रभारी बीएल मीणा ने मेडिकल टीम के डॉक्टरों को साफा पहना और प्रमाण पत्र देकर सम्मानित किया। आइए बढ़ते हैं इस बुलेटिन की अंतिम खबर की ओर। जयपुर में पिछले दिनों रेलवे स्टेशन पर आरपीएफ जवान को कोरोना पॉजिटिव आने के बाद गत शुक्रवार को 48 जवानों का कोरोना टेस्ट किया गया। सीएमएचओ की टीम ने सभी का रेलवे स्टेशन पर सैंपल लिया था, जिसकी रिपोर्ट नेगेटिव आई है। रिपोर्ट आने के बाद रेलवे प्रशासन ने राहत की सांस ली। रिपोर्ट आने के बाद रेलवे ने सभी 48 जवानों को ड्यूटी पर भी बुला लिया। गौरतलब है कि रिपोर्ट आने तक सभी को क्वारंटाइन करने के निर्देश दिए गए थे। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे कुछ बड़ी खबरों के साथ। SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। धन्यवाद।